नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल technology with Vivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं वो Facebook और इंस्टाग्राम दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप दोनों को ही एक ही आईडी से चला रहे हैं, which means कि आप Facebook से ही अगर इंस्टाग्राम को यूज़ कर रहे हैं, तो दोस्तों जो ऐड आजकल आते हैं न्यूज़ फीड में, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐड आते हैं जब हम Facebook और इंस्टाग्राम को चला रहे होते हैं, तो उनको हम बंद कैसे कर सकते हैं, ख़त्म कैसे कर सकते हैं, कम कैसे कर सकते हैं, या रिलेवेंट ऐड ही आएँ, ऐसे एड्स को हम जो है जो नहीं देखने चाहिए उनको कैसे हटा सकते हैं, क्योंकि आपका फ़ोन बच्चे भी लेते हैं और उन पर कोई इस बात का गलत असर ना पड़े। आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर जो यूआरएल मैं लिख रहा हूँ आप भी लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको लिखना होगा account centre dot Facebook dot com. और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूँ, आ, मैं इसको डेस्कटॉप वर्जन पर दिखा रहा हूँ, तो जो लोग Facebook पर डेस्कटॉप से इसको बंद करना चाहें तो आपको ये लिखना होगा। इसके बाद मैं आपको फ़ोन की स्क्रीन पर भी बताऊंगा कि ये प्रक्रिया कैसे पूरी की जाएगी। आप जैसे ही दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे, आपको जो है दोस्तों यहाँ पर दिख रहा होगा Facebook अकाउंट सेंटर, इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपकी प्रोफाइल Facebook की आ जाएगी। यहाँ देखिए ध्यान से, हमने इंस्टाग्राम और Facebook दोनों को एक ही उससे लॉगिन कर रखा है। अब यहाँ आना है आपको और ये जो ऑप्शन दिख रहा है ऐड प्रेफरेंसेस का, यहाँ पर आ जाइए, क्लिक कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे दोस्तों, ये देखिए ये एड्स आपको दिख रही हैं और मैं आपको यहाँ पर एक एक करके सभी समझाऊंगा। ये वो ऐड हैं दोस्तों एक्टिविटी जो अभी हमने हाल फिलहाल लेटेस्टली इंस्टाग्राम और Facebook पर देखी हैं। ये ऐड हमें आए हैं, देखिए ये दिखा रहा है कहाँ पर, इंस्टाग्राम पर, Facebook पर, इंस्टाग्राम पर, Facebook पर, जहाँ भी आपने इनको देखा है। इसके बाद आप नीचे देखेंगे ये सेव्ड हैं। अगर कोई ऐड आप सेव कर लेते हैं तो वो इस तरीके से आपको दिखाई देगा। और ये वो ऐड हैं जहाँ advertise advertisers you saw ads from, यहाँ से आप सी ऑल पर जाइए। अब आप देखेंगे आपको एक बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों, ये आप देख रहे होंगे। और ये जो हमने कुछ हाइड कर दिए हैं वो इस तरीके से लिखे आते हैं, you hide their ads. अब मान लीजिए दोस्तों मैं इनमें से कोई भी फॉर एग्जांपल आपको इस वीडियो में समझाने के लिए दिखा देता हूँ। मान लीजिए मैं ये एक्सप्लोर ऑनर पर क्लिक करता हूँ। यहाँ आने के बाद इसकी डिटेल आएगी, आ, ये दिखाएगा कैसे क्या जो है इनका बिजनेस चलता है। आपको यहाँ आना है एड्स फ्रॉम this advertiser, आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं और हाइड कर सकते हैं इनके सभी एडों को। तो मैंने यहाँ से ये देखिए हाइड कर दिया है। अब यहाँ लिखा आ गया है कि ये 24 आवर्स में इफेक्ट लेगा और इसके बाद ये यहाँ से इस ब्रांड के ऐड दिखना जो है आपको बंद हो जाएंगे। और भी आप अगर यहाँ से बंद करना चाहें दोस्तों तो आप आसानी से बंद कर सकते हैं। मान लीजिए ये इस तरीके से मैंने इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर हाइड कर देता हूँ, ये हाइड हो गया है दोस्तों।
और इसी तरीके से ये पूरी लिस्ट बन जाएगी। तो आप जो चाहते हैं जिस कंपनी के ऐड आपको दिखाई देने चाहिए, क्योंकि लेटेस्ट ट्रेंड फॉलो होते रहते हैं, ज़्यादातर हमारा समय Facebook इंस्टाग्राम पर निकलता है, तो इन कंपनीज़ के ऐड भी यहीं देखने के लिए मिल जाते हैं। तो जो भी कुछ नया ये कंपनियां ला रही होती हैं आपको यहीं देखने के लिए मिल जाती हैं। लेकिन अगर कुछ आपको लगता है इरिटेटिंग है, अनोइंग है, आप उनको हटाना चाहते हैं, तो ये बड़ी सिंपल सी प्रक्रिया है दोस्तों आ, उसको हटाने की। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर कुछ और एक चीज़ दे रखी है कि जो टॉपिक्स हैं एड्स के, आप इसको भी इस तरीके से देख सकते हैं दोस्तों कि ये hi tech, information technology services, computer repair, first class. तो आप जैसे ही यहाँ आएंगे आपको ये समझ में आएगा कि आप कौन सा ऐड देखना चाहते हैं। यहाँ पर ये आप सर्च कर सकते हैं इनकी टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग। अब आप देखें यहाँ पर, जैसे कि मान लीजिए ये एक ऑप्शन है जो सी लेस की कैटेगरी में गए होंगे, जो हमने सेलेक्ट किए होंगे। मैं यहाँ पर आपको अगर हाईटेक पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ये देखिए, ये मैंने प्रेफरेंस दे रखा है इसको कि जो भी जिस मर्जी से ये दिखाना चाहे दिखा सकते हैं। लेस कर दूंगा तो ये दिखाना बंद कर देंगे। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के अगर देखना चाहते हैं तो इसी तरीके से आप व्यू एंड मैनेज पे आ जाइए। यहाँ पर आपको जो टॉपिक्स देखने के लिए मिलेंगे ये देख सकते हैं, ये टॉपिक्स आ रहे हैं और इन टॉपिक्स में आप जिनको भी आ, कम, जैसे टाइप्स ऑफ ट्रेवल है, मान लीजिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद यहाँ पर नो प्रेफरेंस मैं यहाँ पर सी लेस कर देता हूँ। ये मैंने सी लेस कर दिया है। तो अब मुझे ये ट्रैवल के जो एड्स आएंगे ये बहुत ही कम आ, मात्रा में मुझे मेरे अकाउंट पर देखने के लिए मिलेंगे और ये दोनों पर इफेक्टिव होगा दोस्तों, क्योंकि हम हमारा अकाउंट जो है दोनों का सेम ही चल रहा है। तो ये एक सिंपल सी प्रक्रिया है Facebook पर, क्योंकि Facebook बहुत ज़्यादा दिन पर दिन बड़ा होता जा रहा है। पहले सिर्फ हमारे दोस्तों की फीड्स आती थी, अब उसमें कॉमन बहुत सारे पेजेस, मीडिया, ये वो सब आने लगा है। तो एड प्रेफरेंस को ज़रूर तय कीजिए दोस्तों। और ये Facebook का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसके बाद मैं आपको लेकर चलता हूँ हमारे मोबाइल स्क्रीन पर और उस पर आपको बताता हूँ कि मोबाइल पर ये किस तरीके से होता है, क्योंकि मोबाइल पर ज़्यादा यूज़र हैं बशर्ते डेस्कटॉप के। तो मोबाइल पर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये काम किया जाना है।
तो दोस्तों हम आ गए हैं हमारे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और यहाँ पर आपको चलना है अपनी प्रोफाइल पर। आप सेटिंग्स के बटन पर क्लिक कीजिए। यहाँ देखिए ये जो मीडिया एड सेंटर दिख रहा है, इस पर जैसे ही आप टैप करेंगे दोस्तों ये हमारी प्रोफाइल आ गई है और ये आपको दिख रहा है एड प्रेफरेंसेस। यहाँ पर आ जाइए। जैसे ही आप यहाँ एड प्रेफरेंसेस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए ये जो मैंने अभी आपको डेस्कटॉप पर दिखाया था उसी तरीके से ये आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा। Advertisers you saw ads from, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और आप जो भी एड्स को मोबाइल के द्वारा, मोबाइल में जो आपका Facebook चल रहा है उसके द्वारा अगर आप हटाना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये हमारे किन दोस्तों ने इसको लाइक भी कर रखा है वो भी यहाँ पे दिखाई देता है। और ये उनका Facebook का ऑफिशियल पेज है। तो मैं इस तरीके से जो है इसको यहाँ पर हाइड कर देता हूँ और नीचे मैसेज आ गया है कि 24 घंटे के अंदर ये एप्लीकेबल हो जाएगा और इनके एड्स जो है आपको दिखने के लिए बंद हो जाएंगे। और भी दोस्तों आप देखना चाहें, मान लीजिए इस तरीके से मैं और भी ये हटा देता हूँ ताकि ये मेरे Facebook की फीड्स जब मैं चला रहा होता हूँ तो वहाँ पर जो बीच बीच में ऐड आते हैं वहाँ से ये आना बंद हो जाएंगे। और जो एक और सेकंड प्रक्रिया थी जिसमें ये टॉपिक्स की बात चल रही थी दोस्तों, ऐड टॉपिक्स क्या-क्या होने चाहिए, क्या उनका प्रेफरेंसेस होना चाहिए, आप व्यू एंड मैनेज पर आ जाइए। इसके बाद ये देखिए ये सारे टॉपिक आ गए हैं, music, Spotify, information technology, Netflix, जो डेस्कटॉप पर नहीं दिख पा रहे थे वो इस तरीके से यहाँ दिख रहे हैं। और यहाँ पर आप प्रॉपर कर सकते हैं कि आपको क्या दिखना चाहिए, क्या नहीं दिखना चाहिए, किस मात्रा में दिखना चाहिए, किस मात्रा में नहीं दिखना चाहिए। मान लीजिए मैं यह लग्जरीज बैग पर क्लिक करके और इसको सी लेस कर देता हूँ, तो अब यहाँ पर आ गया है, ये इफेक्ट चेंजेस हो जाएंगे। Choose if you want to see less ads about this topic, तो अब बहुत ही कम मात्रा में इस टॉपिक के एड्स जो हैं मुझे दिखाई देंगे। ये देखिए हर बार ये फीड जो है रिफ़्रेश होगी दोस्तों, और यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। ज़रूर कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि Facebook एड्स एक लेवल के बाद बहुत ज़्यादा परेशान करने लगते हैं, इरिटेट करने लगते हैं, और अगर Facebook आपका किसी और के हाथ में है तो वो भी रिस्की है। तो आप कोशिश कीजिए दोस्तों कि उसको अच्छे से कस्टमाइज़ कर सकें। यहाँ ऐड एक्टिविटीज़ में जाकर आप पता कर पाएंगे कि कौन से ऐड आपने अभी तक देखे हैं, इंस्टा पर देखे हैं, Facebook पर देखे हैं, तो इसको भी आप संभाल सकते हैं, इसको भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इनकी डिटेल्स देख सकते हैं, इनका ऑथराइजेशन देख सकते हैं कि ये कैसा है। और इसके बाद आप जब Facebook को चलाएंगे, उसका एक्सपीरियंस लेंगे, तो आपको आ, ये पता चलेगा कि Facebook ने ये सारी सुविधाएं अवेलेबल करा रखी हैं, क्योंकि इनके जो पॉलिसीज़ होती हैं दोस्तों उसमें सबसे बड़ा सेटिस्फेक्शन होता है यूज़र्स का। तो यूज़र का सेटिस्फेक्शन ही नहीं होगा तो Facebook पे काफ़ी सारे जो है सैंक्शन इम्पोज हो सकते हैं। इसीलिए ये कहा गया है कि अगर आप डीपली जाकर Facebook की सेटिंग्स को और ये सारी चीज़ों को देखेंगे तो ये इतना बड़ा करिकुलम है दोस्तों कि इसमें हम जो है महीनों तक वीडियो बना सकते हैं। कोशिश भी करते हैं आपके लिए वीडियो बनाने की कि कुछ ना कुछ आपको नया या जो आपके लिए ख़ास है, इंपॉर्टेंट हो सकता है आने वाले फ्यूचर में, वो आपको बताते रहें। जैसे कि आप ये देखिए, आपकी प्रोफाइल का वेरिफिकेशन, Facebook का पे, इन सभी पर आने वाले समय में जो है आपके लिए वीडियो आता रहेगा दोस्तों। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरा कहना ये सबसे ज़्यादा इसको शेयर करें। आप।